दोस्तों आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप अपने इंस्टाग्राम के पूरे डाटा को किस तरह से सिक्योर करके अपने पास रख सकते हैं, क्योंकि कोई भरोसा नहीं दोस्तों कब आपका इंस्टाग्राम का अकाउंट यहाँ पे डिलीट हो जाए और आपका पूरा डाटा वहाँ पे लॉस हो जाए। और इसी वजह से अगर आप उसका बैकअप लेकर अपने पास रखना चाहते हैं अपना पूरा डाटा इंस्टाग्राम का, तो उसको किस तरह से ले सकते हैं उसी का प्रोसेस आज के इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूँ। तो अगर आप भी जानना चाहते हैं कि इंस्टाग्राम के डाटा को किस तरह से डाउनलोड किया जाता है, किस तरह से सिक्योर करके अपने पास रखा जाता है, तो आज के इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक पूरा जरूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों इसके लिए सबसे पहले तो आपको अपने इंस्टाग्राम की एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। इंस्टाग्राम के एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे अपनी प्रोफाइल पे चले जाना है और प्रोफाइल पे जाने के बाद ऊपर की साइड आपको जो थ्री डॉट का ऑप्शन मिलता है आपको सिंपली थ्री डॉट पे चले जाना है। थ्री डॉट पे जाएंगे तो यहाँ पर आपको काफी सारे ऑप्शन देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर आपको जो सेटिंग का ऑप्शन मिलता है आपको सिंपली सेटिंग को ओपन कर लेना है। सेटिंग को ओपन करेंगे यहाँ पर आपको फिर से काफी सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे। यहाँ पर आपको जो चौथे नंबर पर सिक्योरिटी का ऑप्शन मिलता है आपको सिंपली सिक्योरिटी पे चले जाना है। सिक्योरिटी पे जाएंगे तो यहाँ पर आपको सिक्योरिटी से रिलेटेड काफी सारी सेटिंग देखने को मिलती है। तो थोड़ा सा नीचे की साइड आएंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता है डाटा एंड हिस्ट्री का, और इसमें आपको एक ऑप्शन मिलता है एक्सेस डाटा का, और सेकंड नंबर पर आपको ऑप्शन मिलता है डाउनलोड डाटा का। तो आपको सिंपली यहाँ पे डाउनलोड डाटा पे टैप कर देना है। जैसे आप डाउनलोड डाटा पे टैप करते हैं तो यहाँ पर आपका जो भी ईमेल अकाउंट आपने लिंक करके रखा होगा वो ऑटोमेटिक यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पे रिक्वेस्ट डाउनलोड पे टैप कर देना है। जैसे आप इस पर टैप करेंगे यहाँ पर आपको अपने इंस्टाग्राम का पासवर्ड एंटर करना होगा। चलिए मैं अपने इंस्टाग्राम का पासवर्ड यहाँ पे एंटर कर देता हूँ। पासवर्ड को एंटर करने के बाद आपको यहाँ से इसको नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि डाउनलोड रिक्वेस्टेड, यानी कि हमारी डाउनलोड रिक्वेस्ट यहाँ पे सेंड हो चुकी है। अब यहाँ पर ये आपको बता रहे हैं कि 48 आवर के अंदर अंदर आपके ईमेल अकाउंट पर आपको लिंक प्रोवाइड कर दी जाएगी, जहाँ से कि आप अपने इंस्टाग्राम के डाटा को डाउनलोड कर पाएंगे। तो यहाँ से आप इसको डन कर दीजिए। बस दोस्तों 48 आवर के अंदर अंदर आपके उसी मेल पर आपको एक मेल आएगा, उसमें आपको एक डाउनलोड लिंक प्रोवाइड की जाएगी। उस लिंक पर क्लिक करके आप अपने इंस्टाग्राम के पूरे डाटा को डाउनलोड कर सकते हैं और अपने पास हमेशा के लिए सिक्योर करके रख सकते हैं। तो दोस्तों मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको प्रोसेस ठीक से समझ में आ गई होगी। तो अगर आपको आज की छोटी सी जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले से वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।